नमस्कार, DIVY HOME से एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि दिवाली के दिन श्री यंत्र की विशेष पूजा कैसे करें। जी हाँ दर्शकों, आपने दिवाली की पूजा, दिवाली की पूजा विधि और उसमें कैसे भोग लगाया जाता है, आरती की जाती है वगैरह अनेक वीडियो यूट्यूब पे देखे होंगे। लेकिन श्री यंत्र जो माता लक्ष्मी का साक्षात स्वरूप है और जिसके मध्य में माँ त्रिपुर सुंदरी साक्षात विद्यमान है, उसकी विशेष पूजा दीपावली के दिन कैसे करें, आज हम इस विशेष वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले कि हम चर्चा आगे बढ़ाएं, रोज की तरह मुझे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखे और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए चर्चा करते हैं श्री यंत्र की विशेष पूजा की। जैसा कि आपको पता है, दीपावली हमारे हिंदू धर्म का सबसे पवित्र और सबसे बड़ा त्योहार माना जाता है। ऐसे में दीपावली की शाम को घर का एक एक कोना रोशन होना बहुत जरूरी है। इसीलिए घर की छत, टॉयलेट, स्टोर रूम आदि की लाइट दिवाली की शाम से लेके पूरी रात जलनी चाहिए तथा इसके एक एक कोने में मिट्टी के दिए लगा के उसे रोशन करना है। अब बात करते हैं श्री यंत्र पूजा की। जब हमने चारों ओर दिवाली की रात चारों ओर घर के एक एक कोने में दिया रखा, घर की चौखट पे, घर के आंगन में, तुलसी के, के पौधे में आदि में दिया रखने के बाद हम वापस पूजा स्थान पर आएंगे। एक लाल चौकी पर हम सबसे पहले श्री यंत्र की स्थापना करेंगे। लेकिन श्री यंत्र की स्थापना करने से पहले आपको लक्ष्मी गणेश की जो मूर्ति है, जो आपके घर में मूर्ति या फोटो है तथा सरस्वती की, माता सरस्वती की मूर्ति या फोटो की स्थापना अवश्य करें। अब उस स्थापना करने के बाद बिल्कुल मध्य में आप सप्तधान का एक ढेर बनाए और उस ढेर के ऊपर आपको श्री यंत्र की स्थापना करनी है। जब आपने उस ढेर के ऊपर श्री यंत्र की स्थापना की तो उसके बिल्कुल राइट साइड में घी का अखंड दीपक जलाए और उसकी लेफ्ट साइड में कलश की स्थापना करें। कलश की स्थापना बिल्कुल आसान है। एक तांबे या पीतल के कलश में आप गंगा जल मिश्रित शुद्ध जल भरें और उसमें पांच चीजें डालें: हल्दी की गांठ, सुपारी, सोना या चांदी का सिक्का, तुलसी पत्र और दुर्वा। और सिर्फ ओम बम वरुणाय नमः बोलते हुए आप कलश की स्थापना करें। उसके ऊपर आप पंच पल्लव और एक धान का पात्र रखें और एक लाल कपड़े में आच्छादित श्री श्रीफल उसके ऊपर रखें, जो माता लक्ष्मी का साक्षात स्वरूप है। इसके बाद आप तीनों देवी देवता माता सरस्वती, लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की पूरे विधि विधान से पूजा करें, उसको अच्छे से भोग लगाए। बाद में श्री यंत्र की पूजा और अभिषेक का समय आता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि श्री यंत्र की पूजा, विशेष पूजा कैसे करें। सबसे पहले एक तांबे के पात्र में श्री यंत्र को वहाँ पे रखें और रखने के बाद उसको गंगा जल छिड़क के उसको और अपने आप को पवित्र करें। बाद में दक्षिणावर्ती शंख में केसर युक्त दूध मिला के उस दूध से श्री यंत्र पर अभिषेक करते हुए श्री सूक्त का पाठ करना है। श्री सूक्त की जो ग्यारह रुचा रुचाएं हमारे वेदों में बताई गई है, वो माता लक्ष्मी का अत्यंत गूढ़ मंत्र है। आप उसका अभिषेक अवश्य करें। कनकधारा स्तोत्र का अभि का अभिषेक करना है तो दक्षिणावर्ती शंख में आप शुद्ध घी डाल के, शुद्ध घी से श्री यंत्र पर अभिषेक करते जाए और कनकधारा स्तोत्र का पाठ भी करते जाए। इसके बाद अभिषेक करने के बाद उसे वापस आप शुद्ध जल से उसे श्री यंत्र को शुद्ध जल से साफ करें और बाद में अना सप्तधान का जो ढेर बनाया है या पात्र में सप्तधान लिया है उसके ऊपर श्री यंत्र स्थापित करें। इसके बाद पूरी विधि विधान से सोलह उपचार से श्री यंत्र की पूजा करनी है और श्री यंत्र के सामने जो आप दीपक लगाने वाले हो वो घी के दीपक में भी केसर लगाना आवश्यक है, क्योंकि केसर जो पीला है वो भगवान विष्णु का प्रतीक है। अब श्री यंत्र की स्थापना करने के बाद उसकी दोनों ओर दो दो हल्दी की गांठ रखें, क्योंकि एक ओर जहां श्री यंत्र माता लक्ष्मी का स्वरूप है तो दूसरी ओर हल्दी की गांठ भगवान श्री विष्णु का प्रतीक है। आप सभी को पता है कि माता लक्ष्मी चंचल है, लेकिन यदि वो भगवान विष्णु के साथ आपके घर में वास करती है तो वो स्थिर भाव से वास करेगी। यदि माता लक्ष्मी अपने वाहन चमकदल या किसी और वाहन से आएगी तो वो स्थिर भाव में आपके घर में वास नहीं करेगी। चंचल लक्ष्मी को स्थिर करने के लिए भगवान विष्णु के कोई भी प्रतीक उसके आसपास रखना अति आवश्यक है। इसके बाद पूरे अभिषेक के बाद उसकी पूरे सोलह उपचार से पूजा करने के बाद आप उसे लाल मिठाई का भोग लगाए, कमल का पुष्प अर्पण करें, कमल गट्टे की माला से माता लक्ष्मी के मंत्रों का 108 बार पठन करें और बाद में कपूर से आरती करें। अब आरती करने के समय आप घर के जितने भी सदस्य हैं उसके नाम की दो दो लौंग की जोड़ लगाए, क्योंकि वो आरती में जब लौंग की आवाज़ तड़तड़ आएगी उसमें सारी नकारात्मकता घर की नष्ट हो जाएगी और दिवाली की शुभ सकारात्मकता आपके पूरे घर में प्रवाहित रहेगी।
इस तरह से श्री यंत्र की आप शाम के समय अवश्य पूजा करें। इसके बाद पूरी रात वहाँ पे 21 दिए श्री यंत्र के सामने जलाए और वो 21 दियों में एक बीच का दिया ऐसा रखे कि जिसमें केसर हो। 21 के 21 दिए मिट्टी के होने चाहिए। और आप जितनी भी आप शाम के समय दिवाली की रात अति शुभ मानी जाती है, पंचरात्रि जो दिवाली, होली, जन्माष्टमी, शिवरात्रि और शरद पूर्णिमा है, उस पंचरात्रि में दिवाली की रात अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है। आप उसमें जितने पूजा पाठ करें विधि विधान से उतना कम है, क्योंकि इसी रात्रि एक माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने की शुभ रात्रि मानी गई है। इस तरह से श्री यंत्र की विशेष पूजा करके आप माता लक्ष्मी का आशीर्वाद पाए और अपने घर में धन धान्य वैभव समृद्धि बढ़ाए। इसके बाद पूरे साल वो, वो श्री यंत्र आप अपने मंदिर में स्थापित कर सकते हैं। आप सभी को पता है कि DIVY HOME में हम लगातार हिंदू सनातन धर्म के पूरे विधि पूरे तीज त्योहारों को विधि विधान से बताते आए हैं। हमारी एक श्रृंखला भी चल रही है कि हिंदू सनातन धर्म के संप्रदाय की, जिसके एक के बाद एक वीडियो हम आपको वापस बताने वाले हैं, इसलिए देखते रहिए DIVY HOME।